नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Mazid science पर। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं साइंस से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर जो कि आपसे आने वाले कंपटीशन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। Most important question all competition exam. तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं फटाफट। दोस्तों आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, बेरी बेरी नामक रोग किस विटामिन की कमी से होता है? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर बी यानी विटामिन बी वन की कमी के कारण बेरी बेरी नामक रोग हो जाता है। और विटामिन बी का रासायनिक नाम आपका थायमीन होता है, जो कि फल, चावल, अंडा, मांस, दूध, सोयाबीन और अंकुरित अनाज में भरपूर मात्रा में पाया जाता है। अब बात करते हैं विटामिन ए की बारे में। विटामिन ए का रासायनिक नाम रेटिनॉल होता है और इसका अणुसूत्र C two O H two Q O H होता है। और इसकी कमी से यानी विटामिन ए की कमी से रतौंधी नामक रोग यानी नाइट ब्लाइंडनेस हो जाता है, यानी जिसमें व्यक्ति को रात को दिखाई नहीं देता उसे नाइट ब्लाइंडनेस कहते हैं। यह विटामिन ए की कमी के कारण होता है। और विटामिन ए आपका गाजर, हरी पत्तेदार सब्जियां, पपीता यानी पके हुए पपीते, आम और फल, दूध आदि में भरपूर मात्रा में पाया जाता है। अब बात करते हैं विटामिन सी के बारे में। विटामिन सी का रासायनिक नाम आपका एस्कॉर्बिक एसिड होता है और इसका अणुसूत्र सी सिक्स एच एट और ओ सिक्स होता है, जो कि आपका खट्टे फलों में भरपूर मात्रा में पाया जाता है और यह गर्म करने पर नष्ट हो जाते हैं, यानी मात्र एक ऐसा विटामिन जो कि गर्म करने पर नष्ट होता है वह आपका विटामिन सी होता है। अब बात करते हैं विटामिन बी ट्वेल्व के बारे में। विटामिन बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम साइनोकोबालिन होता है और इस विटामिन में कोबाल्ट धातु पाई जाती है और यह विटामिन आरबीसी के निर्माण एवं प्रोटीन संश्लेषण में बहुत ही मदद करता है और यह विटामिन मांस, दूध इत्यादि में पाया जाता है। परंतु विटामिन बी कमी के कारण शरीर में रक्त की कमी हो जाती है और वर्षा के जल और समुद्र के जल में भी विटामिन बी ट्वेल्व पाया जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेंढक में निम्नलिखित में से कौन से दांत होते हैं? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए यानी होमोडोंट। मेंढक और छिपकली में इन दोनों में होमोडोंट दांत पाए जाते हैं।
थीकोडोंट, यानी ऐसे दांत, थीकोडोंट ऐसे दांत होते हैं जो मसूड़ों में धसे हुए होते हैं, उन्हें थीकोडोंट दांत कहा जाता है। जैसे मनुष्य के दांत जो कि मसूड़ों में घुसे हुए होते हैं। नंबर तीन पर आपका हेट्रोडोंट। हेट्रोडोंट आपके ऐसे दांत होते हैं जो अलग अलग प्रकार के होते हैं, उन्हें हेट्रोडोंट कहा जाता है। जैसे मनुष्य के दांत, मनुष्य के दांत आपके हेट्रोडोंट प्रकार के दांत होते हैं, यानी मनुष्य के जो दांत होते हैं आपके चार प्रकार के होते हैं। और ये चार प्रकार आपके इंसीजर, कैनाइन, प्रीमोलर और मोलर, यानी मनुष्य में चार प्रकार के दंत पाए जाते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टार्च से निम्नलिखित में से क्या संबंधित है? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए यानी ग्लूकोज, स्टार्च से आपका ग्लूकोज संबंधित है और इसका रासायनिक नाम C six H twelve O six होता है। अब बात करते हैं फ्रैक्टोज की। फ्रैक्टोज आपका प्राकृतिक रूप से सबसे अधिक मीठा होता है, जैसे कि शहद, और कृत्रिम रूप से अधिक मीठा सैकरीन होता है, यानी जो कृत्रिम रूप से तैयार किया जाता है वह आपका सैकरीन होता है। लेकिन इससे क्या होता है, आपको ऊर्जा की प्राप्ति नहीं होती। इसका प्रयोग बर्फ उद्योग के काम में किया जाता है। अब बात करते हैं सुक्रोज की। सुक्रोज आपका मोनोसैकेराइड के दो अणु से मिलकर यानी डाइसैकेराइड का निर्माण करता है, जैसे ग्लूकोज प्लस ग्लूकोज, जिससे आपका क्या होता है माल्टोज, और नेक्स्ट आपका ग्लूकोज प्लस फ्रैक्टोज, जिससे आपसे क्या होता है सुक्रोज, और ग्लूकोज और ग्लाइकोज में क्या कर देते हैं, इनको कर देते हैं तो इससे होता है लैक्टोज। नेक्स्ट आपका गैलेक्टोज। गैलेक्टोज क्या होता है, यह है कार्बोहाइड्रेट्स का सबसे सरल अवस्था होती है और कार्बोहाइड्रेट्स का सामान्य formula C H two O two O two होता है और वन ग्राम कार्बोहाइड्रेट से आपको फोर पॉइंट टू कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, दांतों का शिखर किसका बना होता है? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर सी यानी डेंटिन का। दांतों का शिखर आपका डेंटिन का बना होता है, बल्कि दांतों की बाहरी परत को एनामल कहते हैं और यह हमारे शरीर का क्या होता है, सबसे कठोर एवं मजबूत भाग होता है। और दांत के अंदर वाले भाग को क्या कहा जाता है, डेंटाइन कहते हैं।
अब बात करते हैं कार्टिलेज यानी उपास्थि की। उपास्थि क्या होती है? यह मुलायम एवं लचीला होता है जो कि नाक एवं कान के निर्माण में भूमिका निभाता है। ऑप्शन डी आपका काइटिन। काइटिन यानी कीटों के बाहरी आवरण का निर्माण काइटिन से होता है और यह बहुत ही मजबूत होता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्कर्वी नामक रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए यानी विटामिन सी की कमी के कारण स्कर्वी नामक रोग हो जाता है और इसका रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड होता है जो कि खट्टेदार फलों में भरपूर मात्रा में पाया जाता है और इसका रासायनिक formula C six H eight O six होता है। अब बात करते हैं विटामिन के की। विटामिन के का रासायनिक नाम आपका फिलोक्विनोन होता है और यह पनीर, पत्तेदार सब्जियां और टमाटर में भरपूर मात्रा में आपको मिलता है और इसकी कमी से रक्त का थक्का यानी ब्लड क्लोटिन नहीं जमता, यानी विटामिन कमी के कारण ब्लड का धक्का नहीं जमता, यानी अगर शरीर में कहीं पर भी चोट लग जाती है तो लगातार खून बहता रहता है। यह आपकी विटामिन के की कमी के कारण होता है। नेक्स्ट करते हैं हम विटामिन ई के बारे में। विटामिन ई का रासायनिक नाम आपका टोकोफेरोल होता है और यह आपका अंकुरित अनाज, दूध और पत्तेदार सब्जियों में पाया जाता है और इसकी कमी से पुरुष एवं महिलाओं में जनन शक्ति की कमी हो जाती है। अब है आपका विटामिन डी। विटामिन डी का रासायनिक नाम कैल्सीफेरोल होता है और यह अंडा, मक्खन, मछली के तेल और सूर्य की धूप से प्राप्त किया जा सकता है और इसकी कमी से बच्चों में रिकेटस एवं वयस्कों में ओस्टोमलेशिया नामक रोग हो जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेप्सिन निम्नलिखित में से होता है। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर डी यानी एंजाइम। पेप्सिन आपका एक एंजाइम है। प्रोपेप्सिन स्टोमस के पेप्टाइक सेल से स्रावित जो पेप्सिन में बदलता है और यह प्रोटीन यानी पेप्टोन्स में परिवर्तित करता है। नंबर एक पर आपका हार्मोन, यह हमारे शरीर के विभिन्न भागों से स्रावित होता है। इसका मुख्य कार्य बॉडी के यानी शरीर के अंगों का विकास करना होता है। और नंबर बी आपका विटामिन। विटामिन हमारे शरीर में बीमारियों से रक्षा करता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लूकोज का ग्लाइकोजन में परिवर्तित यकृत में होता है किंतु इसका संग्रह कहाँ होता है? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर सी यकृत एवं पेशियों में।
ग्लूकोज का ग्लाइकोजन में परिवर्तित यकृत के द्वारा तो होता है, परंतु इसका संग्रह यकृत तथा पेशियों में होता है। यकृत आपका शरीर का सबसे बड़ा एक्सोक्राइन ग्लैंड यानी बहिस्रावी ग्रंथि होती है और लीवर में गड़बड़ी होने के कारण पीलिया नामक यानी जॉन्डिस नामक रोग हो जाता है और लीवर से ही आपका पित्तरस यानी बाइल जूस का निर्माण होता है। यकृत का काम विषैले पदार्थों को विषहीन बनाता है, यानी इसमें यूरिया का निर्माण होता है। पुरानी आरबीसी यानी ओल्ड आरबीसी को नष्ट करने का काम करता है। इसमें कुछ विटामिन संचित होते हैं, जैसे vitamin A, vitamin D, vitamin E और विटामिन के का निर्माण करता है। इसमें है आपका तिल्ली यानी जिसको सप्लीन, यह शरीर का ब्लड बैंक कहा जाता है और आरबीसी का कब्रगाह भी सप्लीन को कहा जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह कौन सा तत्व है जो दंत इनेमल को कठोर बनाता है? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर सी, ये वह आपका फ्लोरीन होता है, यानी वह तत्व आपका फ्लोरीन है जो दांत के इनेमल को कठोर बनाता है। और फ्लोरीन की कमी के कारण मानव शरीर में फ्लोरिस नामक रोग हो जाता है। नंबर बी पर आपका कैल्शियम, दांत में कैल्शियम फास्फेट यानी 85% कैल्शियम कार्बोनेट और कैल्शियम फ्लोराइड पाए तत्व पाए जाते हैं और मनुष्य के दांत एवं हड्डी कैल्शियम की मात्रा अधिक होती है। नंबर ए है आपका आयोडीन। आयोडीन से आपका जो प्राप्त किया जाता है वह है आपका लैमिनेरिया नामक शैवाल से आयोडीन को प्राप्त किया जाता है और इसकी कमी से घेंगा यानी ग्योटर नामक रोग हो जाता है। नंबर डी है आपका सोडियम। सोडियम का काम क्या होता है? पेशियों के संकोचन में मदद करना और रक्त के दाब को नियंत्रित करने का काम भी सोडियम का होता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, पित्त का मुख्य कार्य क्या है? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर डी यानी पाचन तथा शोषण हेतु वसा का इमल्शन करना पित्त का मुख्य कार्य होता है और पित्त भोजन को क्षारीय बनाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनन क्षमता में निम्नलिखित में से किसकी कमी से होता है?
दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर डी यानी विटामिन ई की कमी के कारण जनन क्षमता की कमी होती है और पानी में घुलनशील विटामिन आपके बी और सी होते हैं, जबकि वसा में घुलनशील विटामिन ए, डी, ई और के होते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन की खोज किसके द्वारा की गई थी? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर सी यानी फंक के द्वारा विटामिन की खोज की गई थी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीएनए में होता है। दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर डी यानी न्यूक्लियोटाइड्स जो कि आपके डीएनए में होता है और डीएनए में आपके दो पॉलीन्यूक्लाइड्स के बने होते हैं और प्रत्येक पॉलीन्यूक्लाइड में कई न्यूक्लियोइड होते हैं और न्यूक्लियोटाइड नाइट्रोजन बेस का बना होता है, जिसमें आपके पुराइन एवं पायरिमाइडिन होते हैं। अब बात करते हैं आपकी अमीनो एसिड की। 20 प्रकार के अमीनो एसिड मिलकर एक प्रोटीन का निर्माण करते हैं और प्रोटीन को बॉडी मटेरियल यानी बॉडी बिल्डिंग मटेरियल भी कहा जाता है। प्रोटीन एंजाइम एवं हार्मोन के निर्माण में बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं। नंबर बी और सी आपका पेप्टोन्स और पेप्टाइड्स। पेप्टोन्स एवं पेप्टाइड्स अग्नाशय से अग्नाशय रस निकालता है, जिसको ट्रिप्सिन प्रोटीन और पेप्टोन्स एवं पेप्टाइड्स में बदलता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा कार्बोहाइड्रेट्स मोनोसैकराइड होता है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर सी यानी ग्लूकोज एवं फ्रैक्टोज जो कि आपके कार्बोहाइड्रेट्स मोनोसैकराइड है। गैलेक्टोज भी आपका मोनोसैकराइड होता है। कार्बोहाइड्रेट डाइसैकराइड के अंतर्गत आपके माल्टोज, सुक्रोज एवं लैक्टोज आते हैं, जबकि पॉलीसैकेराइड के अंतर्गत आपके स्टार्च, ग्लाइकोजन एवं सेलुलोज एवं काइटिन होता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, यकृत द्वारा बनाया गया पित्त पित्ताशय में किसके द्वारा पहुंचता है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर सी यानी सिस्टिक डक्ट के द्वारा यकृत द्वारा बनाया गया पित्त यानी बाइल पित्ताशय में सिस्टिक डक्ट के द्वारा पहुंचता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा डाइसैकराइड है?
दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर डी यानी माल्टोज। माल्टोज आपका डाइसैकराइड है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है जो आप सभी के लिए, कृपया कमेंट करके जरूर बताएगा कि निम्नलिखित में से किसके संश्लेषण के लिए कोलेस्ट्रॉल आवश्यक होता है। हमारे पास फोर ऑप्शन है, इंसुलिन, एस्ट्राडियोल, ग्लाइकोजन या उपरोक्त सभी। दोस्तों कमेंट करके जरूर बताएं कि निम्नलिखित में से किसके संश्लेषण के लिए कोलेस्ट्रॉल आवश्यक होता है। फिलहाल के लिए दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। यदि आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए Mazid science को। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।